C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छह की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय दो। पूर्ण संख्याएँ। पृष्ठ पैंतीस। शून्य द्वारा विभाजन। एक संख्या से विभाजन यानी भाग देने का अर्थ है कि उस संख्या को बार-बार घटाना। आइए आठ भाग दो ज्ञात करें। आठ में से दो को बार-बार घटाइए। आठ घटा दो बराबर छः, एक घटा दो बराबर चार, दो घटा दो बराबर दो, तीन घटा दो बराबर शून्य, चार। कितनी बार घटाने पर हम शून्य तक पहुँचे हैं? चार बार। इसलिए हम आठ भाग दो बराबर चार लिखते हैं। इस विधि से चौबीस भाग आठ और सोलह भाग चार ज्ञात कीजिए। आइए अब दो भाग शून्य को ज्ञात करने का प्रयत्न करें। दो घटा शून्य बराबर दो, एक घटा शून्य बराबर दो, दो घटा शून्य बराबर दो, तीन घटा शून्य बराबर दो, चार। प्रत्येक बार घटाने पर हमें दो पुनः प्राप्त होता है। क्या यह प्रक्रिया कभी समाप्त होगी? नहीं। हम कहते हैं कि दो भाग शून्य परिभाषित नहीं है। आइए सात भाग शून्य ज्ञात करने का प्रयत्न करें। सात घटा शून्य बराबर सात, एक घटा शून्य बराबर सात, दो घटा शून्य बराबर सात, तीन। पुनः हमें घटाने के किसी भी स्तर पर शून्य नहीं प्राप्त होता है। हम कहते हैं कि सात भाग शून्य परिभाषित नहीं है। पांच भाग शून्य और सोलह भाग शून्य के लिए भी इसकी जांच कीजिए। पूर्ण संख्याओं का शून्य से विभाजन परिभाषित नहीं है। पृष्ठ छत्तीस। योग और गुणन की क्रम विनिमेयता। Sankhya Rekha के यहाँ दिए चित्र क्या दर्शाते हैं? दोनों स्थितियों में हम पांच पर पहुँचते हैं। यहाँ दो अलग-अलग Sankhya रेखाएँ दी गई हैं, दोनों पर शून्य से पांच तक की संख्याएँ हैं।
अतः तीन जमा दो और दो जमा तीन बराबर हैं। दोनों से एक ही उत्तर पाँच प्राप्त होता है। इसी प्रकार पाँच जमा तीन और तीन जमा पाँच भी बराबर हैं। यहाँ नीचे दो Sankhya रेखाओं पर इस योग को प्राप्त किया गया है। इसी प्रकार चार जमा छह और छह जमा चार के लिए भी यही करने का प्रयत्न कीजिए। क्या यह तब भी सत्य है? जब हम किन्हीं दो पूर्ण संख्याओं को जोड़ते हैं, आपको पूर्ण संख्याओं का कोई भी ऐसा युग्म नहीं मिलेगा जिसमें संख्याओं के जोड़ने का क्रम बदलने पर योग भिन्न-भिन्न प्राप्त हों। आप दो पूर्ण संख्याओं को किसी भी क्रम में जोड़ सकते हैं। हम कहते हैं कि पूर्ण संख्याओं के लिए योग क्रम विनिमेय अर्थात कम्यूटेटिव है। यह गुण योग की क्रम विनिमेयता कहलाता है। अपने मित्रों के साथ चर्चा कीजिए। आपके घर पर एक छोटा उत्सव है। आप मेहमानों के लिए कुर्सियों की छह पंक्तियाँ बनाते हैं, जिनमें से प्रत्येक पंक्ति में आठ कुर्सियाँ हैं। कमरा इतना चौड़ा नहीं है कि उसमें आठ कुर्सियों वाली पंक्तियाँ समा सकें। आप यह निर्णय लेते हैं कि कुर्सियों की आठ पंक्तियाँ बनाएँ, जिनमें से प्रत्येक पंक्ति में छह कुर्सियाँ हों। क्या आपको और अधिक कुर्सियों की आवश्यकता पड़ेगी? क्या गुणन का भी क्रम विनिमेयता गुण होता है? संख्याओं चार और पाँच को अलग-अलग क्रमों में गुणा कीजिए। आप देखेंगे कि चार गुणा पाँच बराबर पाँच गुणा चार है। क्या ये संख्याओं तीन और छह तथा पाँच और सात के लिए भी सत्य है? आप दो पूर्ण संख्याओं को किसी भी क्रम में गुणा कर सकते हैं। हम कहते हैं कि पूर्ण संख्याओं के लिए गुणन क्रम विनिमेय है। इस प्रकार पूर्ण संख्याओं के लिए योग और गुणन दोनों ही क्रम विनिमेय हैं। पृष्ठ सैंतीस। जाँच कीजिए। एक, पूर्ण संख्याओं के लिए व्यवकलन अर्थात घटाना क्रम विनिमेय नहीं है। इसकी जाँच संख्याओं के तीन विभिन्न युग्म लेकर कीजिए। दो, क्या छह भाग तीन वही है जो तीन भाग छह है? पूर्ण संख्याओं के कुछ और युग्म लेकर अपने उत्तर की पुष्टि कीजिए। योग और गुणन की सहचारिता। इन चित्रों को देखिए। ए, कोष्ठकों में दो जमा तीन जमा चार बराबर पाँच जमा चार बराबर नौ। बी, दो जमा कोष्ठकों में तीन जमा चार बराबर दो जमा सात बराबर नौ।
यहाँ दो अलग-अलग चित्रों में इसी योग को बिंदुओं की मदद से समझाया गया है। उपरोक्त में ए के अनुसार आप पहले दो और तीन को जोड़कर प्राप्त योग में चार जोड़ सकते हैं। साथ ही बी के अनुसार आप पहले तीन और चार को जोड़कर प्राप्त योग में दो जोड़ सकते हैं। क्या दोनों परिणाम समान नहीं हैं? हम ये भी प्राप्त करते हैं कि कोष्ठकों में पाँच जमा सात जमा तीन बराबर बारह जमा तीन बराबर पंद्रह तथा पाँच जमा कोष्ठकों में सात जमा तीन बराबर पाँच जमा दस बराबर पंद्रह है। इसलिए कोष्ठकों में पाँच जमा सात जमा तीन बराबर पाँच जमा कोष्ठकों में सात जमा तीन हुआ। यह पूर्ण संख्याओं के योग का साहचर्य गुण यानी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी कहलाता है। संख्या दो, आठ और छह के लिए इस गुण की जाँच कीजिए। उदाहरण एक, संख्या दो सौ चौंतीस, एक सौ सत्तानवे और एक सौ तीन को जोड़िए। हल दो सौ चौंतीस जमा एक सौ सत्तानवे जमा एक सौ तीन बराबर दो सौ चौंतीस जमा कोष्ठकों में एक सौ सत्तानवे जमा एक सौ तीन बराबर दो सौ चौंतीस जमा तीन सौ बराबर पाँच सौ चौंतीस। ध्यान दीजिए कि जोड़ने की सुविधा के लिए हम किस प्रकार संख्याओं के समूह बनाते हैं। इस खेल को खेलिए। आप और आपका मित्र इस खेल को खेल सकते हैं। आप एक से दस तक में से कोई संख्या बोलिए। अब आपका मित्र इस संख्या में एक से दस तक की कोई भी संख्या जोड़ता है। इसके बाद आपकी बारी है। आप बारी-बारी से दोनों खेलिए। जो पहले सौ तक पहुँचता है वही जीतेगा। यदि आप सदैव जीतना चाहते हैं तो आपकी युक्ति या योजना क्या होगी? पृष्ठ अड़तीस। यहाँ एक चित्र दिया गया है जिसमें एक बालक और एक बालिका अलग-अलग संख्याओं का योग कर रहे हैं, परंतु अपने मन में। इसके बाद कुछ आकृतियों द्वारा प्रदर्शित गुणन तथ्यों पर गौर कीजिए। आकृति दो दशमलव एक ए और बी में बिंदुओं की संख्या को गिनिए। यहाँ दो और चित्र दिए गए हैं जिनमें बिंदुओं को गिनना होगा। आपको क्या प्राप्त होता है? दोनों में बिंदुओं की संख्याएँ बराबर हैं। ए में हमारे पास प्रत्येक खाने यानी बॉक्स में दो गुणा तीन बिंदु हैं, इसलिए बिंदुओं की कुल संख्या कोष्ठकों में दो गुणा तीन गुणा चार बराबर चौबीस है।
बी में प्रत्येक खाने में तीन गुणा चार बिंदु हैं, इसलिए बिंदुओं की कुल संख्या दो गुणा कोष्ठकों में तीन गुणा चार बराबर चौबीस है। इस प्रकार कोष्ठकों में दो गुणा तीन गुणा चार बराबर दो गुणा कोष्ठकों में तीन गुणा चार है। इसी प्रकार आप देख सकते हैं कि कोष्ठकों में तीन गुणा पाँच गुणा चार बराबर है तीन गुणा कोष्ठकों में पाँच गुणा चार है। इसी को कोष्ठकों में पाँच गुणा छह गुणा दो और पाँच गुणा कोष्ठकों में छह गुणा दो तथा कोष्ठकों में तीन गुणा छह गुणा चार और तीन गुणा कोष्ठकों में छह गुणा चार के लिए प्रयास कीजिए। यह पूर्ण संख्याओं के गुणन का सहचारी या साहचर्य गुण कहलाता है। सोचिए और ज्ञात कीजिए, कौन सा गुणन सरल है और क्यों? ए, कोष्ठकों में छह गुणा पाँच गुणा तीन या छह गुणा कोष्ठकों में पाँच गुणा तीन। बी, कोष्ठकों में नौ गुणा चार गुणा पच्चीस या नौ गुणा कोष्ठकों में चार गुणा पच्चीस। उदाहरण दो, चौदह जमा सत्रह जमा छह को दो विधियों से ज्ञात कीजिए। हल, चौदह जमा सत्रह जमा छह बराबर कोष्ठकों में चौदह जमा सत्रह जमा छह बराबर इकतीस जमा छह बराबर सैंतीस। चौदह जमा सत्रह जमा छह बराबर कोष्ठकों में चौदह जमा छह जमा सत्रह बराबर बीस जमा सत्रह बराबर सैंतीस। यहाँ आपने योग के साहचर्य और क्रम विनिमेय गुणों के संयोजन यानी कॉम्बिनेशन को प्रयोग किया है। क्या आप सोचते हैं कि क्रम विनिमेय और साहचर्य गुण के प्रयोग से परिकलन कुछ सरल हो जाते हैं? पृष्ठ उनतालीस। प्रयास कीजिए। सात जमा अठारह जमा तेरह और सोलह जमा बारह जमा चार को ज्ञात कीजिए। गुणन का साहचर्य गुण निम्नलिखित प्रकार के प्रश्नों को हल करने में उपयोगी होता है। उदाहरण तीन, बारह गुणा पैंतीस को ज्ञात कीजिए। हल, बारह गुणा पैंतीस बराबर कोष्ठकों में छह गुणा दो गुणा पैंतीस बराबर छह गुणा कोष्ठकों में दो गुणा पैंतीस बराबर छह गुणा सत्तर बराबर चार सौ बीस। इस उदाहरण में हमने साहचर्य गुण का उपयोग सबसे छोटी सम संख्या को पाँच के गुणज यानी मल्टीपल से गुणा कर सरलता से उत्तर प्राप्त करने के लिए किया है।
उदाहरण चार, आठ गुणा एक हज़ार सात सौ उनहत्तर गुणा एक सौ पच्चीस को ज्ञात कीजिए। आठ गुणा एक हज़ार सात सौ उनहत्तर गुणा एक सौ पच्चीस बराबर आठ गुणा एक सौ पच्चीस गुणा एक हज़ार सात सौ उनहत्तर। आप यहाँ किस गुण का प्रयोग कर रहे हैं? बराबर कोष्ठकों में आठ गुणा एक सौ पच्चीस गुणा एक हज़ार सात सौ उनहत्तर बराबर एक हज़ार गुणा एक हज़ार सात सौ उनहत्तर बराबर सत्रह लाख उनहत्तर हज़ार। प्रयास कीजिए। ज्ञात कीजिए पच्चीस गुणा आठ हज़ार तीन सौ अट्ठावन गुणा चार, छह सौ पच्चीस गुणा तीन हज़ार सात सौ उनसठ गुणा आठ। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। क्या कोष्ठकों में सोलह भाग चार भाग दो बराबर सोलह भाग कोष्ठकों में चार भाग दो है? क्या विभाजन के लिए साहचर्य गुण लागू होता है? नहीं। अपने मित्रों के साथ चर्चा कीजिए। क्या कोष्ठकों में 28 भाग चौदह भाग दो और 28 भाग कोष्ठकों में चौदह भाग दो बराबर हैं? इन्हें कीजिए। योग पर गुणन का वितरण। 6 सेंटीमीटर बाय 8 सेंटीमीटर मापों का एक आलेख, यानी ग्राफ कागज़ लीजिए, जिसमें एक सेंटीमीटर बाय एक सेंटीमीटर मापों वाले वर्ग बने हों। आपके पास कुल कितने वर्ग हैं? क्या यह संख्या 6 बाय आठ है? अब इस कागज़ को 6 सेंटीमीटर बाय 5 सेंटीमीटर और 6 सेंटीमीटर बाय 3 सेंटीमीटर मापों वाले दो भागों में काट लीजिए, जैसा कि आकृति में दिखाया गया है। यहाँ दो आकृतियाँ दी गई हैं। दोनों आकृतियों में एक सेंटीमीटर बाय एक सेंटीमीटर माप वाले वर्ग का आलेख यानी ग्राफ कागज़ है। दूसरी आकृति में इसी कागज़ को कैंची से काटा जा रहा है। पृष्ठ 40 काटे जाने के बाद अब कागज़ की आकृति बदल गई है जो यहाँ दिखाई गई है। वर्गों की संख्या, क्या यह छह गुणा पाँच है? वर्गों की संख्या, क्या यह छह गुणा तीन है? दोनों भागों में कुल मिलाकर कितने वर्ग हैं? क्या यह कोष्ठकों में छह गुणा पाँच जमा कोष्ठकों में छह गुणा तीन है? क्या इसका अर्थ है कि छह गुणा आठ बराबर कोष्ठकों में छह गुणा पाँच जमा कोष्ठकों में छह गुणा तीन है? लेकिन छह गुणा आठ बराबर छह गुणा कोष्ठकों में पाँच जमा तीन है। क्या यह दर्शाता है कि छह गुणा कोष्ठकों में पाँच जमा तीन बराबर कोष्ठकों में छह गुणा पाँच जमा कोष्ठकों में छह गुणा तीन है?
इसी प्रकार आप पाएँगे कि दो गुणा कोष्ठकों में तीन जमा पाँच बराबर कोष्ठकों में दो गुणा तीन जमा कोष्ठकों में दो गुणा पाँच है। इसे योग पर गुणन का वितरण या बंटन गुण distributive property of multiplication over addition कहते हैं। वितरण या बंटन गुण का प्रयोग करके चार गुणा कोष्ठकों में पाँच जमा आठ, छह गुणा कोष्ठकों में सात जमा नौ और सात गुणा कोष्ठकों में ग्यारह जमा नौ को ज्ञात कीजिए। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। अब निम्नलिखित गुणन प्रक्रिया को देखिए और चर्चा कीजिए कि क्या हम संख्याओं का गुणन करते समय योग पर गुणन के वितरण गुण की अवधारणा का प्रयोग करते हैं। 425 गुणा 136 बराबर 2550 यानी 425 गुणा छह छह इकाइयों से गुणा। 12750 यानी 425 गुणा 30 तीन दहाइयों से गुणा। बयालीस हजार पाँच सौ यानी 425 गुणा सौ, एक सौ से गुणा। सत्तावन हजार आठ सौ यानी 425 गुणा कोष्ठकों में छह जमा तीस जमा सौ। उदाहरण पाँच। एक स्कूल की कैंटीन प्रतिदिन लंच के लिए बीस रुपए और दूध के लिए चार रुपए लेती है। इन मदों में आप पाँच दिनों में कुल कितना व्यय करते हैं? हल, इसे दो विधियों से ज्ञात किया जा सकता है। विधि एक, लंच के लिए पाँच दिन की राशि ज्ञात कीजिए, दूध के लिए पाँच दिन की राशि ज्ञात कीजिए, फिर इन्हें जोड़िए। लंच की लागत बराबर रुपए पाँच गुणा बीस, दूध की लागत बराबर रुपए पाँच गुणा चार। पृष्ठ इकतालीस। कुल लागत बराबर रुपए कोष्ठकों में पाँच गुणा बीस जमा रुपए कोष्ठकों में पाँच गुणा चार बराबर रुपए कोष्ठकों में सौ जमा बीस बराबर रुपए एक सौ बीस। विधि दो, एक दिन की कुल राशि ज्ञात कीजिए, फिर इसे पाँच से गुणा कीजिए। एक दिन के लंच और दूध की लागत है रुपए कोष्ठकों में बीस जमा चार। पाँच दिन की कुल लागत बराबर पाँच गुणा रुपए कोष्ठकों में बीस जमा चार बराबर रुपए कोष्ठकों में पाँच गुणा चौबीस बराबर रुपए एक सौ बीस। ये उदाहरण दर्शाता है कि पाँच गुणा कोष्ठकों में बीस जमा चार बराबर कोष्ठकों में पाँच गुणा बीस जमा कोष्ठकों में पाँच गुणा चार है। यह योग पर गुणन के वितरण का सिद्धांत है।
उदाहरण छह, वितरण गुण का प्रयोग करते हुए बारह गुणा पैंतीस ज्ञात कीजिए। हल, बारह गुणा पैंतीस बराबर बारह गुणा कोष्ठकों में तीस जमा पाँच बराबर बारह गुणा तीस जमा बारह गुणा पाँच बराबर तीन सौ साठ जमा साठ बराबर चार सौ बीस। उदाहरण सात, सरल कीजिए। एक सौ छब्बीस गुणा पचपन जमा एक सौ छब्बीस गुणा पैंतालीस। हल, एक सौ छब्बीस गुणा पचपन जमा एक सौ छब्बीस गुणा पैंतालीस बराबर एक सौ छब्बीस गुणा कोष्ठकों में पचपन जमा पैंतालीस बराबर एक सौ छब्बीस गुणा सौ बराबर बारह हजार छह सौ। प्रयास कीजिए। वितरण गुण का प्रयोग करते हुए पंद्रह गुणा अड़सठ, सत्रह गुणा तेईस और उनहत्तर गुणा अठहत्तर जमा बाईस गुणा उनहत्तर के मान ज्ञात कीजिए। अभी आप सुन रहे थे कक्षा छह की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.